Hello friends, my name is shahbaz ali, welcome to tata vocational training institute. तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने पहले videos में बनाया हूँ Chisel के बारे में, उसको आप देख लेना, इससे पहले videos में बना चुका हूँ। तो जो इंजीनियर चाहते हैं कि इंडस्ट्रियल training में इंटरेस्ट हो करने के लिए, कुछ सीखने के लिए कि इंडस्ट्रियल में क्या-क्या होता है, वो हमारे सब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि मैं उसी के रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियो डालता हूँ और डाला भी हूँ, राइट। तो चलिए आज हम लोग पढ़ते हैं files के बारे में। Files क्या होते हैं, टाइप्स क्या होते हैं, वो सब चीज़ के बारे में, राइट। तो files के बारे में बहुत अच्छा से डिटेल्स हम लोग पढ़ेंगे आज। तो एक कॉपी और नोट्स बना लेना है सब चीज़ के बारे में, जो चीज़ मैं बताता हूँ आपको, ताकि आपको बाद में भी काम आए, राइट। तो चलिए, फाइल क्या होते हैं। देखो फाइल क्या है, एक हमारा कटिंग टूल है, राइट। फाइल क्या है, एक हमारा कटिंग टूल है, जिसमें बहुत सारे क्या होते हैं, teeth होते हैं, कुछ ऐसे बने रहते हैं, teeth होते हैं, राइट। बहुत सारे teeth होते हैं उसके फेस पे। अब फाइल का काम क्या होता है, कोई भी वर्क का मटेरियल को रिमूव करना, किसमें, एक फॉरवर्ड स्ट्रोक में। मतलब जब भी हम फॉरवर्ड स्ट्रोक करेंगे, स्ट्रोक का मतलब होता है आगे पीछे करना, राइट। अगर आगे किए तो ये पहला स्ट्रोक, पीछे किए तो दूसरा स्ट्रोक। तो वही चीज़ है, जैसे कि हम आगे पीछे करते हैं तो क्या होता है, ये मटेरियल को रिमूव करता है सिर्फ फॉरवर्ड स्ट्रोक में, और ये हाथ के द्वारा किया जाता है। हाथ के द्वारा मतलब हाथ से ही हम लोग क्या करते हैं, मटेरियल को रिमूव करते हैं फाइल के द्वारा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ऐसे काम होता है फाइल, राइट। तो अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो ये हमारा क्या है, एक फाइल है। ये हमारा हैंड का पोजीशन एक यहाँ रहेगा, एक हमारा एक कॉर्नर साइड में रहेगा, और ये बीस, ये क्या है, एक हमारा क्या है, एक मटेरियल हो गया। इसका मटेरियल का हम पार्ट्स को रिमूव कर रहे हैं। अब देखो ये हमारा क्या फॉरवर्ड स्ट्रोक में ही क्या होता है, रिमूव करते हैं। बैक में भी रहते हैं, लेकिन बैक से क्या होगा, इसका teeth डैमेज हो जाता है, राइट। तो ये हमारा क्या है, ये हैंड का पोजीशन आप देख लो, और फिर फॉरवर्ड स्ट्रोक से क्या कर रहे हैं हम लोग, रिमूव कर रहे हैं। कुछ इस तरीके से हम लोग काम करते हैं फाइल से, राइट। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं हम लोग, समझ गए। अब देखिए पार्ट्स क्या होते हैं फाइल के, तो दो मेन पार्ट्स है। पहले क्या है, बॉडी जो teeth के साथ हो, बॉडी जो क्या हो, teeth के साथ हो। दूसरे क्या होता है, टैंक, जिसमें क्या होता है, हैंडल को फिक्स करते हैं हम लोग, राइट। अब देखो यहाँ पर ही ये हमारा क्या है, जो फाइल है ये क्या है, ये सब बॉडी है, और ये क्या है, एक टैंक है जिसमें क्या होता है, हैंडल को फिक्स करते हैं। यही दो पार्ट है, इंपॉर्टेंट पार्ट्स है, और भी बहुत सारे पार्ट्स में बताऊंगा आगे, राइट। अब आता है मटेरियल के बारे में कि files का मटेरियल क्या चीज़ का बनता है। फाइल जो क्या करता है, रिमूव करता है मटेरियल को। तो देखो files बनता है किससे, हाई कार्बन स्टील से। हाई कार्बन स्टील का मतलब क्या होता है, हाई कार्बन स्टील में जो हमारा कार्बन का जो परसेंटेज होता है ना, वो होता है ज़ीरो पॉइंट सिक्स से लेकर one point four weight percentage of carbon तक रहता है। इतना परसेंट ऑफ कार्बन रहता है हाई कार्बन स्टील में। तो ये चीज़ से बनते हैं क्या फाइल, ये हार्डन होते हैं। लेकिन जो हमारे टैंक होते हैं, देखो फाइल कुछ इस शेप में रहता है और ये हमारे क्या होता है, एक टैंक होता है जिसमें क्या करते हैं हम हैंडल में हैंडल को लगा देते हैं। अब इसमें फाइल में क्या होता है, teeth बने रहते हैं, ये क्या करते हैं, रिमूव करते हैं मटेरियल को फॉरवर्ड स्ट्रोक में, राइट। अब ये देखो ये जो पार्ट है ना वो क्या इसके बनते हैं, एच सी एस के बनते हैं, हाई कार्बन स्टील के बनते हैं, राइट। ये वाला पार्ट, ठीक, जिसको हम बोलते हैं बॉडी, बॉडी और जिसका साथ क्या हो, teeth हो, ये किससे बनते हैं, हाई कार्बन स्टील के बनते हैं। लेकिन जो टैंक है ना, देखो ये वाला टैंक होता है, ये जो पोर्शन होता है पीछे वाला, जहाँ पर हम हैंडल को लगाते हैं, हैंडल मेरा लकड़ी का होता है, वुड का होता है। तो ये जो टैंक है ना, ये किसका बनता है, सॉफ्ट मेटल का बनता है, सॉफ्ट का बनता है। क्यों बनता है, ताकि ये ब्रेक ना हो जाए। अगर ये हाई कार्बन स्टील का रहेगा ना ये वाला टैंक, तो तुरंत ब्रेक हो जाता है, क्योंकि ज़्यादा फोर्स हम लोग इसी में लगा रहे हैं ना, तो ये सॉफ्ट में होता है, सॉफ्ट होता है थोड़ा सा, राइट। अब जो लेंथ होगा फाइल का वो कैसे हम करेंगे, लेंथ कैसे होगा, is specified by excluding the tang, मतलब लेंथ हमको यहाँ से यहाँ तक ही लेंथ होगा फाइल का, ठीक, यही हमारा लेंथ होता है, इसको हम लेंथ में नहीं जोड़ते हैं। जो हमारा टैंक होता है उसको हम लेंथ में नहीं लेते हैं, सिर्फ जो हमारा ये जो पार्ट है और ये पार्ट है, यही हमारा क्या होता है, फाइल का लेंथ होता है, समझ गया। अब आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ files. तो देखो ये इंपॉर्टेंट होता है कि files को हम कैसे कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। तो files को हम लोग क्लासीफाई करेंगे अकॉर्डिंग टू लेंथ, राइट, उसका क्रॉस सेक्शन, ठीक, उसका ग्रेड और उसका कटिंग एंग, जो हमारा teeth है उसका कटिंग एंग क्या है, मतलब सिंगल कट है या फिर ऐसा होता है ना कि सिंगल कट है या फिर डबल भी कट है, तो ये हमारा क्या है, कटिंग ऑफ teeth, राइट। तो ये लेंथ हो गया, सेक्शन क्रॉस सेक्शन हो गया, ग्रेड हो गया, कट हो गया। अब चलिए आगे पढ़ते हैं सब है क्या। तो देखो सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको कि files में क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, ताकि आपको एक ब्रीफ नॉलेज मिल जाए files के बारे में, राइट। तो अब देखो ये क्या है, ये हमारा एक फाइल है, आप देख सकते हो। ये जो पार्ट है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये क्या हो, ये क्या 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 लाते हैं, लेंथ, लेंथ बोलते हैं इसको फाइल का। तो ये जो पार्ट है आगे वाला पार्ट, इसको हम बोलते हैं पॉइंट। जो कॉर्नर में जो एज बने उसको बोलते हैं एज, ठीक। जो ऊपर का जो पार्ट रहता है ये वाला पार्ट, इसको हम बोलेंगे फेस। और हल्का सा जो टर्न है, टर्न होने से पहले जो हमारा ये जो पार्ट होता है, मतलब कुछ ऐसे कुछ ऐसे हो रहेगा ना, तो ये वाला जो पार्ट रहेगा ना, इसको हम क्या बोलेंगे, हील बोलेंगे, ठीक, इसको हम बोलेंगे हील। और ये तो है हमारा हैंडल हो गया। और ये क्या है, टैंग है, इसी को टैंग बोलते हैं। मतलब ये जो ऐसे पार्ट है ना, जैसे पार्ट, तो ये क्या कहलाता है, यही कहलाता है टैंक, राइट। बहुत ईजी है। अब यही सरफेस के ऊपर क्या है, देखो सरफेस के ऊपर ऐसे कट लगे रहता है, ये क्या होता है, teeth होता है इसका, ठीक है। तो ये क्या है, हमारा हैंड फाइल है, और जो नीचे है वो क्या है, फ्लैट फाइल है, ठीक है। तो सब चीज़ के बारे में पढ़ेंगे। अभी देखो एक चीज़ और, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देख सकते हो ये सिंगल लिखा हुआ है, हाँ ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर क्या है, एक सिंगल है, यहाँ पर डबल कट है। सिंगल का मतलब क्या होगा, एक teeth होगा जो सिंगल कट होगा, मतलब सिर्फ सिंपल टाइप में। अगर वही इसमें ऐसे भी कट होगा तो इसको बोलेंगे डबल कट, समझ गया। तो बहुत ईजी है और कुछ नहीं है। अब देखो जो हमारा लेंथ होता है फाइल का, वो हम कैसे जाने, देखो लेंथ तो समझ गए आप कि लेंथ हमारा, आ, देखो लेंथ क्या होता है, अगर कुछ पूछेगा कि लेंथ क्या होता है, तो लेंथ जो होगा हमारा पॉइंट से लेकर कहाँ तक होगा, हील तक, इसी को बोलेंगे हम लेंथ, समझ गया। यही होता है हमारा लेंथ। तो जनरली जो files का जो अवेलेबल है वो कहाँ से कहाँ तक होते हैं, चार इंच से लेकर सोलह इंच तक ही रहते हैं, ठीक है। आप याद करो कि चार है, छः है, आठ है, दस है, बारह है, चौदह है और सोलह है, यही साइज़ के हमारे files होते हैं, ठीक। अगर इससे ज़्यादा हो गया तो हम लोग के लिए मतलब काम करना मुश्किल हो जाएगा, ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो क्या करेगा, होल्ड करने में प्रॉब्लम होगा, समझ गए। तो जो लेंथ होता है फाइल का वो पहले बताया था, जो लेंथ होगा फाइल का वो टैंक को इंक्लूड नहीं करता है, ये वाला पार्ट को, ये जो पार्ट है इसको इंक्लूड नहीं करता, इसको हटा देता है, बस पॉइंट से लेकर हील तक ही रहता है लेंथ, ठीक है। ये बोला क्या, जो लेंथ है वो कहाँ से होगा, पॉइंट से लेकर हील तक होगा, उसी को बोलेंगे हम लोग फाइल का लेंथ, समझ गए। लेंथ तो काम हो गया। अब दूसरा हम पार्ट आते हैं किसके बारे में, सेक्शन के बारे में। देखो सेक्शन क्या होता है, क्रॉस सेक्शन होता है, राइट। जैसे कि आप एक पाइप अगर देखो तो पाइप का क्रॉस सेक्शन क्या होता है, हमारा सर्कल होता है। तो वैसे हम यहाँ पर ही क्रॉस सेक्शन देखेंगे, उसके हिसाब से हम बताएंगे कि, कि, अ, फाइल का सेक्शन क्या क्या है, राइट। तो देखो फाइल का सेक्शन होता है फ्लैट, एक होता है फ्लैट का मतलब क्या होगा, कुछ इस तरह का होगा, फ्लैट होगा। राउंड होगा, राउंड में क्या होगा, ये हमारा राउंड सेक्शन हो गया। स्क्वायर, स्क्वायर में क्या होगा, स्क्वायर सेक्शन कुछ इस तरीके से होगा। ट्रायंगुलर में क्या होगा, ऐसे होगा। नाइफ में क्या होगा, हल्का नाइफ एज टाइप में होगा ना, पतला सा होगा, राइट। तो देखो फ्लैट को यूज़ करते हैं सभी कामों के लिए। राउंड को कहाँ यूज़ करेंगे, जहाँ पर हम लोग को होल बड़ा करना हो। राउंड को कहाँ यूज़ करेंगे, जहाँ पर पहले से हो आप इसे होल को बड़ा करना चाह रहे हो तो round file को यूज़ करेंगे, राइट। स्क्वायर का कहाँ यूज़ करेंगे, जहाँ पर आपको कीवे बनाना हो। वैसे होता है ना कि शाफ्ट में क्या होता है, कीवे लगे रहता है, कीवे मतलब की बनाने के लिए जो हम लोग यूज़ करते हैं, तो आप वहाँ पर स्क्वायर का यूज़ कर सकते हो, राइट। ट्रायंगुलर कहाँ यूज़ कर सकते हो, जहाँ पर एक एंगुलर सरफेस हो तो वहाँ पर आप ट्रायंगुलर यूज़ कर सकते हो ताकि वो आराम से चले जाए। नाइफ़ का कहाँ यूज़ कर सकते हो, जहाँ पर आपको गियर teeth बनाना हो या फिर कोई शार्प कॉर्नर बनाना हो, राइट। इंपॉर्टेंट है, इजी भी है। अब देखो जैसे कि मैं आपको बताया पहले इसका काम क्या होता है, सेक्शन क्रॉस सेक्शन कैसे होता है वो देखो। पहले आया था फ्लैट, तो देखो फ्लैट का क्रॉस सेक्शन देखो कैसा है, कुछ इस तरीके से, राइट। नाइफ का देखो, नाइफ का हाफ राउंड भी होता है और फुल राउंड भी होता है। देखो हाफ राउंड ये हो गया, फुल राउंड ऐसे हो गया, ये हमारा स्क्वायर हो गया, ये हमारा सर्कुलर हो गया, राइट। एक चीज़ और मैं दिखाता हूँ आपको, देखो यहाँ पर ही, हम्म, यहाँ आपको कुछ अच्छा से क्लियर हो जाएगा। अब देखो कुछ देखो हाफ राउंड का मतलब यही जो क्रॉस सेक्शन होगा वो हाफ राउंड में होगा और कुछ फाइल ऐसे ही दिखेगा। फाइल तो ऐसे ही होगा, स्क्वायर में क्या होगा, स्क्वायर होगा, राउंड में राउंड होगा, फ्लैट में क्या होगा, रेक्टेंगुलर शेप में होगा, और ट्रायंगुलर में क्या होगा, ट्रायंगल बना होगा। समझ गए ना, बहुत ईजी है, आराम से समझना, सब कुछ अच्छा समझा रहा हूँ। अगर समझ नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट करना, क्योंकि मेरे से समझ नहीं आ रहा है ऐसे बोल देना, ठीक है। तो मैं चाहूँगा कि और मैं अच्छे से समझाऊँ आपको, बाकी तो बहुत ईजी है सब चीज़, आपको समझ आ ही जाएगा। अब बात करते हैं ग्रेड। देखो ग्रेड का मतलब क्या होता है, ग्रेड फाइल का मतलब होता है कि कोर, कोर्सनेस या फिर फाइनेंस ऑफ teeth, उसके फेस में, या फिर number of teeth per inch. Grade का मतलब आप ये बोल सकते हो कि ये जो, जो हमारा फेस था, जो हमारा teeth था, तो एक इंच में, एक मान लेते हैं ये मेरा एक इंच है, एक इंच में कितना teeth है उसी को बोलेंगे, कितना teeth कट हुआ है उसको बोलेंगे हम क्या, ग्रेड, ठीक है। तो देखो रफ सरफेस के लिए अगर मेरा रफ सरफेस रहा, मतलब कोई मेरे को रफ चीज़ पे काम करना हो तो उसका कितना, देखो रफ सरफेस है, बहुत ज़्यादा रफ है, तो आपको क्या चाहिए, ग्रेड कम चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा नंबर ऑफ teeth रहेगा तो क्या होगा, सही से काम नहीं कर पाएंगे हम लोग। तो teeth कम होना चाहिए, लेकिन teeth का जो थिकनेस है वो बहुत ज़्यादा होना चाहिए, तभी काम कर पाएंगे हम लोग रफ में। तो देखो ट्वेंटी teeth पर इंच होना चाहिए। बस्टेड ये भी एक कोई, अ, सरफेस का कैटेगरी है, तो ये भी क्या थर्टी पर इंच होना चाहिए। सेकंड कट है तो फोर्टी। स्मूथ अगर है, जहाँ पर आपको स्मूथली काम करना है तो आपको ज़्यादा नंबर ऑफ teeth चाहिए, क्योंकि ज़्यादा नंबर ऑफ teeth इसलिए चाहिए क्योंकि आपको स्मूथनेस चाहिए वहाँ पर ही, राइट। डेड स्मूथ उससे भी ज़्यादा स्मूथ, समझ गए ना। अब बात करते हैं कट के बारे में। देखो कट का मतलब क्या हम बोल रहे हैं, यहाँ पे teeth का कट का बात कर रहे हैं। एक हमारा था सिंगल कट, ठीक, एक हमारा था क्या, डबल कट। तो देखो सिंगल कट में क्या होता है, वो files जिसमें सिर्फ एक ही इंक्लाइंड हो रो ऑफ teeth का फेस में, उसको बोलेंगे सिंगल कट। सिर्फ एक ही इंक्लाइंड हो, कुछ इस तरीके से होगा या फिर इस तरीके से होगा, तो ये क्या होगा, सिंगल कट होगा। अब ये सिंगल कट कहाँ यूज़ करेंगे, सॉफ्ट मेटल और फिर फिनिशिंग के लिए, राइट। डबल कट का मतलब क्या होता है, जहाँ पर दो इंक्लाइंड हो, एक ये इंक्लाइंड हो गया और ये एक इंक्लाइंड हो गया, दो इंक्लाइंड हो, तो इसको कहाँ यूज़ करेंगे, जनरल वर्क के लिए, जहाँ पर ये ज़्यादा फास्ट वर्किंग के लिए ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो। रैश कट का मतलब क्या होता है, वो जहाँ पर ही teeth हल्का सा रेज हो, ठीक है, हल्का क्या हो, teeth हल्का रेज हो, ऐसे करके बना होगा, ठीक, ताकि अनइवनली स्पीड हम लोग यूज़ कर सकें। इसको हम यूज़ करते हैं वेरी सॉफ्ट मटेरियल्स के लिए, समझ गए ना। अब बात करते हैं कॉन्वेक्सिटी, ठीक है, कॉन्वेक्सिटी ऑफ files, मतलब files को जनरली मेड करते हैं हम लोग कॉन्वेक्स शेप में, कॉन्वेक्स फेस रहता है, ठीक है। ये क्या होते हैं, थीकर होते हैं, मतलब मोटापन होते हैं बीच में और, और पतले होते हैं साइड साइड में, समझ गए। अब देखो इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, आ, मैं बताता हूँ पिनिंग के बारे में। पिनिंग का मतलब क्या होता है, पिनिंग का मतलब क्या होता है, पिनिंग का मतलब होता है wedging of minute particles of metal between the teeth of the file. देखो अब क्या होता है कि मान लेते हैं कि ये हमारा फाइल हो गया, आ, कुछ इस तरीके से मेरा फाइल है और ये हमारा teeth है और ये हमारा मान लेते हैं हैंडल है, ठीक। अब ये teeth में क्या हो रहा है, आप क्या कर रहे हो कि मटेरियल को रिमूव कर रहे हो, तो कुछ जो पार्टिकल्स होंगे मटेरियल के वो teeth के बीच में फंस फंस जाते हैं, वाइट वाइट से आ जाएंगे, यहाँ पर ही आ जाते हैं। तो इसी को हम बोलते हैं क्या, पिनिंग, मतलब चिपकना। उस मटेरियल का जो पार्टिकल्स होगा फाइल करने पे जो हमारे इस पे आगे चिपक जाएगा, इसी को बोलेंगे क्या, पिनिंग। तो इससे क्या होगा, हमारा फाइलिंग ख़राब कर देगा, राइट। और ये क्या कर देगा, देखो thus causing scratching on the work, और ये कटिंग एफिशिएंसी को घटा देता है। तो ये सबसे बचने से पहले क्या करेंगे हम, अगर ये चीज़ ना हो तो हम क्या करते हैं, ये जनरली करते भी हम लोग, हम लोग क्या करेंगे, फाइल के ऊपर मतलब जो teeth रहता है इसके ऊपर क्या करेंगे हम, चौक, चौक पहले से लगा लेंगे teeth के ऊपर, तब हम लोग फाइलिंग करेंगे, तब क्या होगा, हमारा पिनिंग नहीं होगा, समझ गए। हम्म, अब देखो, अब दूसरा बात आता है कि ब्रेकिंग ऑफ फाइल teeth, मतलब फाइल teeth का टूटना। देखो फाइल कंसिस्ट करता है बहुत सारा कटिंग एज अपने फेस पे, तो डायरेक्टली यूज़ करते हैं हम लोग हार्ड मेटल पे, राइट। अब यहाँ पर बहुत सारा चीज़ दिया हुआ है, जैसे कि देखो हंड्रेड स्ट्रोक दिया, थाउजेंड स्ट्रोक दिया है, मतलब कितना स्ट्रोक हमारे कॉपर मटेरियल के लिए अच्छा होगा, राइट। अब ये क्या करता है, अगर ज़्यादा स्ट्रोक आप दे रहे हो, ज़्यादा एक फाइल को चला रहे हो, तो उसका ब्रिटलनेस कम कर देगा और भी ऑपरेशन उसका एफिशिएंसी कम कर देगा, समझ गए। बहुत ईजी है ना। देखो फाइल का मैं बता दिया आपको कि क्रॉस सेक्शन कैसे होता है, फाइल इस तरीके से हम लोग यूज़ करते हैं, राइट। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो समझ आता हो हर चीज़ के बारे में जो मैं बता रहा हूँ, तो प्लीज़ आप लाइक्स एंड कमेंट कर देना, जो आपको समझ नहीं आता हो उसे बता देना। और आगे और चाहते हो सब videos के बारे में तो सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, ताकि नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिल जाए, right. So thank you for that.